अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज मैं लेकर आई हूँ पाव भाजी की रेसिपी जो कि बहुत ही टेस्टी तो है ही है, बहुत ही झटपट में, बहुत ही आसान तरीके से मैं बताऊंगी और ये इतना टेस्टी होगा कि आप उंगलियां चाट कर खाएंगे, ये मेरी गारंटी है। इस रेसिपी को आप लास्ट तक एंजॉय कीजिए, बहुत ही परफेक्ट तरीके से मैं बताई हूँ आपको। तो रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दीजिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए कुछ सब्जियाँ लिया है, जैसे कि आलू है, शिमला मिर्च है, टमाटर है, बीन्स है, गाजर है और गोभी है। यहाँ पे मैंने बीट रूट लिया है और मटर है जो कि यहाँ पे नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पे बेसिक से सब्जियाँ ये बहुत ज़रूरी है, आप चाहे तो इसमें से जो नहीं हो इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो बीन्स के जो एंड साइड होता है दोनों साइड का वो काट के हटा देंगे और बारीक बिल्कुल चॉप कर लेना है। इसी तरीके से बारीक चॉप करना है बीन्स को, मैं इसीलिए आपको स्पेशली काट कर दिखा रही हूँ। और यहाँ पे आलू को भी मोटे-मोटे काट लें, गाजर को भी थोड़े छोटे-छोटे काट लें। तो यहाँ पे सब्जियाँ रफली काट लीजिए और उसके बाद मैंने गैस का फ्लेम ऑन करके एक कुकर रख दिया है और उसमें डालना है तीन चम्मच भर के तेल। तेल में कंजूसी बिल्कुल भी नहीं करना है और कटे हुए जितनी भी सब्जियाँ उसको अच्छे से पहले वॉश करके तभी यहाँ पे डाल दें, यानी कि कुकर में डाल देना है। यहाँ पे मैंने गोभी भी डाल दिया है, गाजर मटर सबको डालने के बाद जो है अच्छे से भुनाई करना है, यानी कि एक से दो मिनट के लिए भुनाई करेंगे। यहाँ पे मैंने वन टीस्पून नमक ऐड किया है और अच्छे से इसको भूनना है। दो मिनट लगभग इसको भूनेंगे हाई फ्लेम पे, ताकि सब्जियों में बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आए। तो यहाँ पे मैंने बीट रूट को मैंने एक बीट रूट के एक चौथाई हिस्सा कद्दूकस करके डाल दिया है। इससे बहुत ही अच्छा कलर आएगा, नेचुरल कलर आएगा। इसमें कोई भी फूड कलर हम इसमें ऐड नहीं करने वाले हैं। तो अच्छे से इसको भी भून लेना है हाफ मिनट के लिए। उसके बाद देखिए इसमें मैंने टमाटर, दो टमाटर को मैंने रफली काट कर इसमें डाल दिया है। उसके बाद मैंने एक कप भर के पानी डाल दिया है। मैंने हाफ टी स्पून नमक और ऐड किया है और साथ में कुकर का लिड लगा लेंगे और चार विसल आने देंगे और इसी तरीके से मीडियम आंच पे इसको पका लेना है। और उसके बाद जो है नेचुरली जब ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाए, यानी कि गैस रिलीज़ हो जाए, जब इसके लिड को हटाना है, यानी कि कुकर के ढक्कन को तभी हटाएंगे। और देख सकते हैं कितना अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है चार से पाँच सीटी के बाद। और उसके बाद इसी तरीके से जैसे गर्मा गर्म हो बस उसी टाइम में आप मैशर से इसको मैश कर लें। अगर मैशर नहीं हो तो आप कोई से भी ग्लास हो चाहे कटोरी हो उससे भी आप मैश कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे से मैश हो जाएगा। तो देख सकते हैं बिल्कुल एक रंग मिल गया है, यानी कि इसको आप चाहे तो घोटने वाले से भी घोट सकते हैं, बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा ये, आपको बिल्कुल भी नहीं दिखेगा इसके कोई भी गांठें। तो बस कुकर को हटा के दूसरा पैन रख देना है गैस का फ्लेम ऑन करके। यहाँ पे मैंने तीन चम्मच और तेल डाल दिया है और यहाँ पे मैंने एक जो सौ ग्राम का टिक्की होता है बटर का, आधे टिक्की में इसमें ऐड कर दी हूँ, यानी कि डाल देना है। साथ में ही मैंने दो चम्मच भर के चॉप किया हुआ गार्लिक और चॉप किया हुआ यहाँ पे मैंने अदरक डाल दिया, यानी कि लहसुन अदरक चॉप करके दोनों एक ही साथ डाल दीजिए। दो दो चम्मच यानी कि टू टेबल स्पून डालना है। डालने के बाद यहाँ पे हाफ मिनट के लिए रोस्ट करेंगे। उसके बाद साथ में ही चॉप किया हुआ दो प्याज मैंने इसमें डाल दिया है। मीडियम साइज़ का प्याज था जो आपने देखा है, और आलू भी मैंने मीडियम साइज़ का ही लिया था। तो इसमें डालने के बाद जो है यहाँ पे अच्छे से भुनाई करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरीके से ही बीन्स जो चॉप करके रखा था इसमें डाल देंगे साथ में, और उसके बाद जो है इसको भी आधे मिनट के लिए भूनेंगे और साथ में ही कैप्सिकम भी डाल देना है। तो इसको भी डालने के बाद जो है भूनना है, तो इसको एक मिनट के लिए इसी तरीके से भून लेंगे ताकि थोड़ा सा इसका कच्चा फ्लेवर भी निकल जाए और थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद देखिए मैंने दो टमाटर को फाइन चॉप करके इसमें डाला है। नमक भी मैंने वन टीस्पून डाल दिया है। तो ध्यान रखिए सब्जियों में पहले से नमक है, तो इसमें नमक यहाँ पे आप हिसाब से डालिएगा, क्योंकि जब इसमें मसाले ऐड करेंगे तो उसमें भी नमक होते हैं। तो बस अच्छे से इसमें एक मिनट के लिए भुनने के बाद जो है मैंने यहाँ पे दो चम्मच यानी कि टू टेबल स्पून जो है मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है और तीन चम्मच यानी कि three table spoon pav bhaji masala add करेंगे। ध्यान रखिए पाव भाजी मसाला जो है इसके अलावा कोई और मसाला ऐड नहीं करना है, क्योंकि इसमें सब कुछ डला हुआ होता है पहले से ही, तो आप कोई से भी ब्रांड का ले लें। तो बस अच्छे से इसको भी हाफ मिनट के लिए भूनेंगे और उसके बाद जो है यहाँ पे मैंने आधी कप पानी ऐड कर दिया है। इसको अच्छे से भूनेंगे मसाले के साथ में ताकि अच्छे से इसमें भुनाई हो जाए। देख सकते हैं कितना प्यारा सा कलर आ चुका है पाव भाजी मसाले में। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से जो मैश किया हुआ सब्जियाँ थी, यानी कि जो भाजी हमने बना कर रखी थी बॉयल करके इसमें डाल देंगे। डालने के बाद जो है सारे मसाले के साथ इसको अच्छे से मिक्स करना है और यहाँ पे देखिए अच्छे से एक बार मिक्स हो जाए। उसके बाद देखिए फिर से मैशर लेना है और अच्छे से एक रंग एक बार फिर से इसमें मिक्स करेंगे। बस यहाँ पे बस दो चार बार इस तरीके से ही मैश करेंगे दस सेकेंड के लिए और उसके बाद जो है इसको फिर हटा देंगे। देख सकते हैं इतना प्यारा सा और इतना खुशबूदार, इसमें इतना खुशबू इतना अच्छे आएगा आपको खुद ही यकीन नहीं होगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने आधी कप पानी और ऐड किया है। आप इसमें कितना पतला रखना चाहते हैं, यानी कि थिकनेस आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने कसूरी मेथी को हाथों से रब करते हुए डाल दिया है एक मुट्ठी और एक मुट्ठी से ज़्यादा हरे धनिया के पत्ते भी डाल दीजिए। उसके बाद जो है अच्छे से एक मिक्स कर देंगे और इसको आधे मिनट के लिए इसी तरीके से पकने देंगे, क्योंकि मसाले के साथ बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुका है और फिर जो है अच्छे से इस तरीके से मिक्स हो जाएगा। तो उसके बाद जो है इसको कवर करके आप एक साइड में रख सकते हैं। जब आपको खाने का मन हो तो यहाँ पे देखिए मैंने एक तवा रखा है और इसको बाहर वाला बिल्कुल जो स्ट्रीट साइड में होते हैं उसी का फ्लेवर देना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने वन टेबल स्पून ऑयल डाला था और यहाँ पे थोड़ी सी मैंने जीरा डाल दिया है। तो बस एक क्यूब्स मैंने बटर का डाला है और फिर जो है इसी के साथ में पाव भाजी, जो भाजी बने हैं उसको इसमें डाल देंगे और डालने के बाद जो है इसके तड़के लगाना है। इस तरीके से डालेंगे और मैंने थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और ऐड किया है कलर के लिए। तो यहाँ पे कोई फूड कलर नहीं ऐड करना है, ध्यान रखेंगे। और कोई तीखा भी नहीं डालेंगे क्योंकि कश्मीरी लाल मिर्च के पाउडर में थोड़ा तीखा होता है तो उससे बहुत ही परफेक्ट आपका बैलेंस बन जाएगा तीखापन का। तो यहाँ पे कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगेगा। अगर पनीर का डालते हैं तो ये ऑप्शनल है, बहुत ही अच्छा लगता है टेस्ट। मैंने थोड़ा सा पनीर ऐड किया है और उसके बाद अच्छे से इसको बस 10 से 20 सेकंड के लिए इसी तरीके से एक बार मिक्स कर लेंगे और फ्लेम को रखना है मीडियम। उसके बाद इस भाजी को साइड कर देना है और इसी पैन में बिल्कुल बाहर जैसे देखते हैं उसका तवा काफ़ी बड़ा होता है, लेकिन हमारे घर में तो छोटे तवे होते हैं। तो मैंने एक बटर का क्यूब्स डाल दिया है और फिर जो है इसमें मैंने थोड़ा सा पाव भाजी का मसाला स्प्रिंकल कर दिया है। और यहाँ पे देखिए मैंने पाव लिया है दो और बीस से इसके सेंटर बनाते हुए इसको कट कर लेना है और उसके बाद जो है इसको अच्छे से इसमें तवा पे ही सेक लेंगे साइड से। अगर आपको बैलेंस नहीं बन रहा है तो आप भाजी को निकाल लें, उसके बाद जो है पाव को सेक लेंगे। तो यहाँ पे इसी तरीके से जो है साइड चेंज करते हुए इसको दोनों साइड से ही सेक लेंगे। थोड़ी सी हरे धनिया के पत्ते भी मैंने डाल दिया है और फिर जो है देखिए गर्मा गर्म आप इसको परोसिए। तो कोई सा भी आप प्लेट ले सकते हैं। मैंने पाव भाजी का प्लेट जो है तैयार कर लिया है। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी नींबू के रस को डालूँगी और मैंने बटर के क्यूब्स इसमें एक फिर से रख दिया है। तो देखिए कितना भर भर के बटर लगता है। तो टोटल भाजी बनाने में मुझे दो बटर का पूरा टिक्की लगा है जो 100-100 ग्राम का होता है, तो 200 ग्राम हमारे बटर लग चुके हैं। आप इसी तरीके से इंजॉय कीजिए, इतना टेस्टी मुंह में पानी आ रहा है बहुत ज़्यादा। एक बार आप ज़रूर बनाइए इस रेसिपी को, परफेक्ट रेसिपी है, आप दोबारा ज़रूर बनाएंगे इस रेसिपी को, मुझे पता है, क्योंकि एक बार खाने से मन नहीं भरेगा। तो बस इंजॉय कीजिए। मेरी रेसिपी पसंद आती है लाइक कीजिए, कमेंट में बताइएगा कि कैसी लगी है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ आप शेयर कीजिए। फिर से मिलेंगे नई रेसिपी के साथ नए अंदाज में। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़। तो हम याद रखिएगा। Bye bye.